इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे साइन कन्वेंशंस को। साइन कन्वेंशंस क्या होते हैं? ये वो रूल हैं जो हमको फॉलो करने हैं लेंस और Mirror के ऊपर बेस्ड न्यूमेरिकल को सॉल्व करते वक्त। यही वो रूल हैं जो डिसाइड करेंगे कि किस क्वांटिटी को हमको पॉजिटिव लेना है और किस क्वांटिटी को हमें नेगेटिव लेना है। इनको समझने से पहले हमको रे डायग्राम कंस्ट्रक्शन का एक रूल याद रखना होता है और ये बहुत इंपॉर्टेंट रूल है। जब भी क्वेश्चन पढ़ेंगे तो जो भी क्वेश्चन में गिवन है उसके रे डायग्राम को आपको इमेजिन करना है कि वो रे डायग्राम कैसे बनेगा। और जब भी आप रे डायग्राम को एक्चुअल में कंस्ट्रक्ट करेंगे तो एक रूल ज़रूर फॉलो करिए कि जो डिवाइस है उसको आप राइट हैंड साइड रखिएगा और जो आपका ऑब्जेक्ट है उसको हम कोशिश करेंगे कि हम उसको लेफ्ट हैंड साइड रखें। सो डिवाइस में कुछ भी हो सकता है, ये कॉनकेव Mirror, कॉन्वेक्स Mirror या फिर कॉनकेव Mirror, कुछ भी हो सकता है। और ऑब्जेक्ट हमारा, हमको ऐसा ऑब्जेक्ट लेना है जिसमें हमें अपने टेंथ के कोर्स में अभी ऐसे ऑब्जेक्ट्स ही डिस्कस करने हैं जिनकी कुछ ना कुछ हाइट होती है, उनकी ब्रेड्थ को हमें डिस्कस नहीं करना है। सो ऑब्जेक्ट हमेशा लेफ्ट हैंड साइड रखा जाएगा और जो डिवाइस है वो हमेशा राइट हैंड साइड रखी जाएगी। अगर हम इन रूल को फॉलो करेंगे तो ये जो अभी आने वाले जो भी दो रूल्स हम सीखने आ जा रहे हैं उनमें साइंस को समझना बड़ा इजी हो जाएगा। इस सेकेंड रूल समझने से पहले हमको कुछ बेसिक टर्म्स डिस्कस करने पड़ेंगे जो कि Mirror से रिलेटेड होते हैं। सपोज़ मैंने एक कॉन्वेक्स Mirror बनाया। इस कॉन्वेक्स Mirror से एसोसिएटेड कुछ बहुत ही स्पेशल पॉइंट्स होते हैं जो हमको रे डायग्राम कंस्ट्रक्शन से पहले बना लेने चाहिए। वो पॉइंट कौन-कौन से हैं? सबसे पहले इस Mirror सरफेस का एकदम मिडिल पॉइंट जिसको हम कहते हैं पोल। सेकेंडली, हम इमेजिन करेंगे कि ये जो कर्व्ड सरफेस है Mirror, इस Mirror को हमने किसी एक इमेजिनरी स्फेयर से कट आउट किया होगा। इस इमेजिनरी स्फेयर को हमें बनाना नहीं होता है अपनी कॉपी में, बट हम इसको रफली इमेजिन करते हैं। इसको इमेजिन इसलिए किया जाता है क्योंकि हमें इस पूरे स्फेयर का एक सेंटर चाहिए। इस पॉइंट को हम कहते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर। असल में ये माना जाता है कि जितने भी मिरर्स होते हैं वो किसी ना किसी स्फेयर को काट के बनाए जाते हैं, तो इन टाइप के मिरर्स को हम स्फेरिकल मिरर्स भी कहते हैं। सो, एक बार हमको इस इमेजिनरी स्फेयर का सेंटर मिल जाए, देन हम पोल और सेंटर को ज्वाइन करवाने वाली एक लाइन बनाएंगे। इस लाइन को हम कहेंगे प्रिंसिपल एक्सिस। इसी लाइन के ऊपर पोल और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीचों बीच एक बहुत ही स्पेशल पॉइंट होगा जिसको हम कहेंगे फोकल पॉइंट।
कॉन्वेक्स Mirror के केस में ये फोकल पॉइंट एक इमेजिनरी पॉइंट होगा। इसको इमेजिनरी क्यों कह रहे हैं, इसको अभी हम आने वाले टाइम में डिस्कस करेंगे। यही तीनों पॉइंट हम कॉन्केव Mirror के लिए भी बना लेते हैं। तो सबसे पहले हमने एक बेंट सरफेस बनाया, देन फर्स्ट नंबर पे हमने इसका मिडल पॉइंट बनाया जिसको हम कहते हैं पोल। सेकेंडली हमने इमेजिन किया कि ये बेंट सरफेस किसी स्फीयर का पार्ट रहा होगा। ये हमको रफली इमेजिन करना है दिमाग के अंदर, ये बनाना नहीं है हमको अपनी कॉपी पे। देन इस स्फीयर का सेंटर, इसको हम मार्क कर लेते हैं centre of curvature. Then centre of curvature और पोल को ज्वाइन करवाने वाली एक लाइन जिसको हम प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं, और लास्ट में इनके पी और सी के लगभग लगभग मिडिल में हम बना लेंगे फोकल पॉइंट। सो इस तरीके से हमने ये दो मिरर्स के से रिलेटेड जो तीनों स्पेशल पॉइंट्स हैं इनको बना लिया है। नाउ अब हम इस बात को डिस्कस करते हैं कि हमें किन चीज़ों को न्यूमेरिकल सॉल्व करते वक्त पॉजिटिव लेना है और किन चीज़ों को नेगेटिव लेना है। सपोज़ ये जो पोल है इसको मैं यहाँ पे बना लेता हूँ। अब इमेजिन करिए ये एक पोल है, इस पोल से होके दो एक्सेसेस जाती हैं, जैसा कि हम अपने मैथ्स के कोर्स में पढ़ते हैं, कोऑर्डिनेट एक्सेसेस, एक एक्स एक्सिस और एक वाई एक्सिस। तो सपोज़ इस पोल से होके ये दोनों एक्सेसेस जा रही हैं। रूल ये है कि इस पोल से जितनी भी चीज़ें हम आगे की साइड मेज़र करेंगे वो सब पॉजिटिव होंगी, और इस पोल से जितनी चीज़ें हम लेफ्ट साइड मेज़र करेंगे वो सब नेगेटिव हमको लेनी है। देन ये जो प्रिंसिपल एक्सिस लाइन है, जो कि इसको हम एक्स एक्सिस कहते हैं, इसके ऊपर जितनी भी चीज़ें हम मेज़र करेंगे सबको पॉजिटिव लेंगे, और इस प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे जितनी भी चीज़ें हम मेज़र करेंगे उनको सबको हम नेगेटिव लेंगे। मैं एक बार और रिपीट कर रहा हूँ, पोल से आगे सारी चीज़ें हमको पॉजिटिव लेनी है, पोल से पीछे सारी चीज़ें हमको नेगेटिव लेनी है, और पोल से पास होती हुई ये लाइन जिसको हम प्रिंसिपल एक्सिस कह रहे हैं, ये पीसी लाइन, इससे जितनी चीज़ें अबव होंगी इसको हम पॉजिटिव लेंगे और इससे जितनी चीज़ें बिलो होंगी इसको हम नेगेटिव लेंगे। नाउ अब इसको अप्लाई करके देखते हैं। अगर मान लीजिए इस कॉन्वेक्स Mirror के सामने मैं एक ऑब्जेक्ट रखना चाहता हूँ तो इसको कहाँ रखूँगा? फर्स्ट रूल के अकॉर्डिंग मुझे इस ऑब्जेक्ट को लेफ्ट हैंड साइड बनाने की कोशिश करनी है। ये कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, लेकिन अगर आप इस रूल को फॉलो करेंगे तो आपको रे डायग्राम के अंदर साइन को डिसाइड करने में कन्फ्यूजन्स कम होंगी। सो आपको ऑब्जेक्ट लेफ्ट हैंड साइड रखना है और जो रे है वो लेफ्ट हैंड साइड से ट्रेवल करके राइट हैंड साइड की तरफ आएगी, क्योंकि ये कॉन्वेक्स सरफेस है तो ये डाइवर्ज आउट हो जाएगी। और अगर आप इसको पीछे की साइड रिफ्लेक्ट करेंगे तो ऐसा लगेगा जैसे ये इस फोकस से आ रही है। तो क्योंकि ये कोई रियल पॉइंट नहीं है, हमको ज़बरदस्ती अपनी रे को पीछे की साइड रिफ्लेक्ट करना पड़ रहा है, प्रोड्यूस करना पड़ रहा है, तो दैट्स वाई हम कहेंगे it is an imaginary point. अगर आप ध्यान से देखें तो ये जो कॉन्वेक्स Mirror है, कॉन्वेक्स Mirror का जो फोकस है वो पोल के राइट हैंड साइड लाई कर रहा है। दैट्स वाई हम इस चीज़ को कहेंगे कि ये एक पॉजिटिव फोकस है, पॉजिटिव फोकस। और इसको लेंथ को हम कहते हैं फोकल लेंथ, इसको हमेशा पोल से लेके फोकस पॉइंट तक नापा जाता है अलोंग द प्रिंसिपल एक्सिस। और क्योंकि ये राइट हैंड साइड आ रही है दैट्स वाई हम कहेंगे the focal length is positive. बिल्कुल इसी तरह से अगर मैं इस जगह देखूं तो कॉन्केव Mirror के केस में ये जो फोकल लेंथ है ये पोल से पीछे की साइड नापी जा रही है, तो दैट्स वाई हम इसको यहाँ पे कहेंगे नेगेटिव। तो कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ पॉजिटिव और कॉन्केव लेंथ की फोकल लेंथ नेगेटिव हम इसी साइन कन्वेंशन रूल के अकॉर्डिंग ही लेते हैं। नाउ अब बात कर लेते हैं object distance and image distance जैसी चीज़ों की। सपोज इन दोनों क्वांटिटीज़ को समझने के लिए सबसे पहले हम एक रे डायग्राम बनाते हैं। सपोज ये हमारे पास एक कॉन्केव Mirror है, इससे एसोसिएटेड तीनों स्पेशल पॉइंट्स हम जल्दी से बना लेंगे। ये पोल, यहाँ पे कहीं centre of curvature, centre of curvature और पोल को ज्वाइन करने वाली लाइन जिसको हम कहते हैं प्रिंसिपल एक्सिस, प्रिंसिपल एक्सिस को हमने बना लिया। प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर हम एक ऑब्जेक्ट रख देते हैं जो कि सेंटर ऑफ कर्वेचर से पीछे प्लेस्ड है, और इसके मिडिल में हमारा स्पेशल पॉइंट है जिसको हम फोकल पॉइंट कहते हैं। सो, जो हमारी रे ऑब्जेक्ट के टॉप मोस्ट पॉइंट से आएगी वो हम फर्स्ट रे बनाते हैं parallel to the principal axis. हम सब जानते हैं आफ्टर रिफ्लेक्शन ये रे फोकस से पास हो जाएगी। देन सेकेंड रे हम बनाएंगे passing from centre of curvature. Centre of curvature से पास होती हुई ये Mirror की तरफ चली जाएगी, रिफ्लेक्ट होके वापस आएगी तो हमको ये इंटरसेक्शन पॉइंट मिलेगा। इस इंटरसेक्शन पॉइंट पे हमारी इमेज जो है वो बन जाएगी। सो, हमारे पास ऑब्जेक्ट है, हमारे पास इमेज है। तो ऑब्जेक्ट को जब भी मुझे मेजर करना होगा तो मैं पोल से लेके ऑब्जेक्ट के तक की डिस्टेंस को मेज़र करूंगा, पोल से लेके ऑब्जेक्ट तक की डिस्टेंस को। तो आप साफ-साफ देख सकते हैं कि यहाँ पे ये ऑब्जेक्ट पोल से लेफ्ट हैंड साइड मेज़र किया जा रहा है, दैट्स वाई हमको जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है वो नेगेटिव लेनी है, नेगेटिव you. ये कन्वेंशन है कि हम ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को यू से मेजर रिप्रेजेंट करते हैं। इसी तरह से जो हमारी इमेज है वो भी नेगेटिव साइड बनी है, तो दैट्स वाई हम पोल से ही इमेज डिस्टेंस भी मेजर करेंगे, और क्योंकि ये लेफ्ट हैंड साइड बन रही है तो दैट्स वाई हम अगेन इसको हम नेगेटिव वी ले लेंगे। इमेज को वी लेटर से रिप्रेजेंट किया जाता है। और फोकस भी पोल से लेफ्ट हैंड साइड है, दैट्स वाई हम फोकल लेंथ को भी जो है वो नेगेटिव ले लेंगे। So negative focal length. So हमने यहाँ पे देखा कि तीनों चीज़ें हमको नेगेटिव लेनी है, you, we and F.
नाउ अब हम बात करते हैं ऑब्जेक्ट साइज और इमेज साइज की। ऑब्जेक्ट आप देख सकते हैं प्रिंसिपल एक्सिस से ऊपर की तरफ स्टैंड करता है, इस चीज़ को हम कहते हैं ये इरेक्ट पोजीशन है। तो ऑब्जेक्ट की अगर जो हाइट है वो सपोज 5 सेंटीमीटर के करीब है, तो जब भी मुझे ऑब्जेक्ट साइज़ लेना होगा तो हम लेंगे इसको प्लस फाइव सेंटीमीटर, बिकॉज हमारे कन्वेंशन के अकॉर्डिंग प्रिंसिपल एक्सिस से ऊपर मेजर करी जाने वाली चीज़ें पॉजिटिव लेनी है और जो प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे मेजर करी जाती हैं चीज़ें उनको हमें नेगेटिव लेना है। तो हमको इमेज साइज़ को लेना है, सपोज़ ये डिमिनिश बनती है इस केस में इमेज, तो हम इसको ले लेंगे minus four centimetre, suppose that. तो ये इमेज साइज़ मैं ले लूँगा माइनस फोर। तो इस डिस्कशन में आप ये देख सकते हैं कि कैसे हम इस रूल को अप्लाई कर रहे हैं अपने साइंस को डिसाइड करने में कि किन चीज़ों को हमें पॉजिटिव लेना है और किन चीज़ों को हमें नेगेटिव लेना है। अगर यही इमेज ऊपर की तरफ बनी होती प्रिंसिपल एक्सिस के, तो हम इस इमेज को माइनस फोर ना लेके प्लस फोर लेते। ओके, सो इस तरीके से हमने इस लेक्चर में डिस्कस किया कि साइन कन्वेंशंस किसको कहते हैं।